हाई स्ट्टुएंट्स मैं आप सभी का मासारदा प्रोग्रेसिव एजुकेशन में स्वागत करता हूँ आज की इस पीडियो लेक्चर में मैं जिग्नोमेट्री क्लास 10 से अर्था मैट्रिक बोर्ट की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए 10 CERT के बुक से 10 CERT के सलेबस से इक्सरसाइट 8.2 बताने वाले हैं अतहर मैं आप सभी से आग्रे करता हूं कि इस वीडियो लेक्चर को सुरू से अन्त तक देखें और सबसे पहली बात है यदि आपने आज की वीडियो लेक्चर को देखने से पहले आपने लेक्चर 4 को नहीं देखा होगा तो उस वीडियो को जरूर देखें चुकि आज की जो लेक्चर होगी लेक्चर 4 वीडियो के जो पढ़ाया गया है इस पर जो अपलोड किया गया ह आप चरूर देख लें तभी आपको यह वीडियो लेक्षर अच्छी तरह स्विश मज में आएगा आज का वीडियो लेक्षर पास्टवा लेक्षर होगा ट्रिग्णोमेंट्री क्लास के लिए let's check question number one से शुरू होगा निमिलखित का मान ग्याद कीजिए question number एड चौथा question का मान ग्याद करेंगे question number दो में से कुल चार question को solve करेंगे और हम आप लोगों को मैं याद दिला देना चाहता हूं यदि आप लोगोंने मेरा यूट्यूब चैनल को नहीं सब्सक्राइब किये हो तो जरूर लाल बटन दबा कर सब्सक्राइब कर लें आईए लेक्चर को सुरू करते हैं प्रस्ण है जो मैंने लेक्चर 4 के विडियो में अपलोड किया है जिसमें कि मैंने बताया था कि संख्यात्मक सार्णी संख्यात्मक मान सार्णी नॉमेरिकल वाल्यू टेबल जो बताया था तो उसमें आप लोगो अच्छे तरह से उस विडियो को देखने से समझ में आ गया होगा तो आईए आपने यदि उस फॉर्मूला को याद कर लिया वोगा तो भी आपको यह सवाल बनाने में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और मैं आप लोगों को जबर्जर्स्ट इंट्रेस्ट के साथ समझाने वाला हूँ सवाल सौट करने का experience देने वाला हूँ आप बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे आईए साइन इस डिगरी का value 1 by 2 plus plus 10 पे 45 डिगरी का मान 1 minus minus 10 डिगरी का मान 2 by root under 3 बटे 7 डिगरी का value 2 by root under 3 plus plus देंगे कौस साथ डिगरी का value 1 by 2 plus प्लस देंगे कौस पे 45 डिगरी का value 1 इस प्रकार से मैंने क्या किया साइन इस डिगरी का value 10 पे 45 डिगरी का value कौस साथ डिगरी का value मैंने यह वाल्यू रखा कहां से रखा मुझे याद है उस तरह से आपको भी याद होगा तो आप इस वाल्यू को वेटा सकते हैं अब इसको आप आसानी से सॉल्ब कर सकते हैं या तो जुटेगा बेने जोड़ से जोड़िये इसके निचे कुछ नहीं तो वन इसके निचे कुछ नहीं तो वन तु वन का इस या तू को टू से भाग दिए बाख फल एक एक प्लस प्लस है या बटे है ना बटे दीज़िये प्लस है प्लस दीजिए इन दोनों का लगुतम दो होगा दो को दो से बाग दो बागफल दो दो को दो से बाग दीजिए बागफल लेक आएगा एक को एक से गुना करेंगे एक होगा, प्लस है, प्लस दिजिए, एक को दो से भाग देंगे, भाग फोल दो आएगा, तो को एक से गुना दरेंगे, दो होगा, इन दोनों का वैल्यू, और इन दोनों का वैल्यू, बजल के 3 by 2 होगा, यह जुट जाएगा, तो 3 by 2 होगा, माइनस, 2 by root under 3, बटे, 2 by root under 3, पलस, 2 plus 1, 3 by 2, अब इन दोनों का वैल्यू, के से लेंगे, हो जाएगा, 2 root under 3, और, इनको इस से बाग देंगे, बाग फोल, root under 3, root under 3 को 3 से गुना करेंगे, 3 root under 3 होगा, माइनस है, माइनस देंगे, root under 3 को 2 root under 3 से भाग देंगे, भाग वल्टू आएगा, 2 by 2 से गुना करेंगे, फोलों का बटे है, यह बटे है न, इसका कैल्कुलेशन यहां होगा, और अग इसका कैल्कुलेशन होगा, इसका कैल्कुलेशन होगा, इसका कैल्कुले से पुणा करेंगे फूर होगा प्लस है ये और ये और यह नस हर यानि बट्टे के ऊपर वाला अंस होता है बट्टे की नीचे वाला हर होता, अंसर में भाग लगेगा, भाग गुदाओं में बदल जाता है, 3 root under 3 plus, 3 root under 3 minus 4 बट्टे, 2 root under 3, और इस भाग जब लगेगा, तो हम लिखेंगे, 4 plus 3 root under 3 बट्टे, 2 root under 3, मतलब यह अंसर ही हर है, अंसर में भाग लगता है, तो यह अंसर यहार है, तो भाग लगा रहे हैं, 3 root under 3 minus 4 by 2 root under 3, भाग है, तो गुना में बदल देंगे, 2 root under 3 उपड जाएगा, 4 plus 3 root under 3 नीचे आएगा, यह इस से भाग लगके, पेंसिल हो जाएगा, वण आएगा, अब 3 root under 3 minus 4 into 1, 3 root under 3 minus 4, बटेंग 4 plus 3 root under 3, अब इसका प्रिमे करन करना है, जहां plus है, plus का उल्टा माइनस लेकर के प्रिमे करन करना है, चोकि नीचे जब भी कोई भिन, जब भी कोई नीचे वाला जो हर होता है, किसी भी भिन ने में हर यदि, रूटंडर में होगा, तो रूटंडर से बाहर करने के लिए प्रिमे करन किया जाता है, तो इसका प्रिमे करन करने के लिए, यह हो जाएगा, फोर माइनस त्री रूटंडर से इतना गुना उपर भी होगा, यह प्रिमे करन किया जाएगा, तो प्रिमे करन में, फोर माइनस त्री रूटंडर से बटे फोर माइनस त्री रूटंडर से बटे फोर माइनस त्री रूटंडर से बटे फोर माइनस त्री रूटंडर से प्तलब अंस में भी गुना होगा, हर में भी गुना होगा, इस प्रकार से यह प्लस भी, यह माइन और इस से गुना रोंगा तो जाएगा दिन पल जाएगा घेदीर बारत मैंना गुना बी का स्क्वेर तो बारे रूट अंडर तीन और बारे यह ओ हो स्वारी यहाँ ट्वेल रूट अंडर त्री होगा 4 इंटू 3 रूट अंडर त्री तो 4 इंटू 3 12 रूट अंडर त्री तो बारे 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 रूट अंडर त्रीन और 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 त्र माइनस यह दमा मिंटर के 43 हो जाएगा यहां बचेगा माइनस 11 नौतिया 27 प्लस 16 माइनस 11 बचेगा अब यह माइनस उपर जाएगा तो बन जाएगा माइनस इन्टू 24 रूट अब ती माइनस 43 बाइ 11 इसको लीग सकते हैं यह बन जाएगा माइनस से गुना होगा यह प्लस वाला आगे कर दो यह माइनस में बदल जाएगा 24 रूट अब 3 बाइ 11 यह होगी अब ना ठीक है आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर दो का पहला नंबर सवाल है सही विकल्प चुनिए और अपने विकल्प का उचित दिची तो इसका जो बहली होगा तो इसका बहली जो होगा किसके बराबर होगा यह एक अप्शन के बराबर या दी अप्शन के बराबर या यह दी अप्शन के बराबर तो को सौल करके पैठना है पहला सवाल, 2, 10, 30 degree बटे 1 plus 10 square 30 degree equal to 2 into 10, 30 degree का बेली होता 1 by root under 3 और बटे 1 plus 1 by root under 3 का all square तो हो जाएगा 2 by root under 3 equal to 1 plus इसका वर्क करेंगे, 1 by root under 3 का वर्क हो जाएगा 1 by 3 तो हो जाएगा 2 by root under 3 बटे, बटे इसके नीचे कुछ नीचे तो एक भीन जोर से जोड़िये, तीन एक का लगतां 3, एक तीया 3, भाख खलतिंग गुना 1, 3 plus 3 को तीन से भाग रहेंगे, भाख एक एक गुना एक, एक तू बटे 2 by root under 3, यह मिलके 4 हो जाएगा, जब हम इसको गुना में बदलेंगे, 3 जाएगा उपर और 4 आएगा नीचे दो दूनी, 4 इसको इससे भाग द आएगा, root under 3, root under 3 by 2, root under 3 by 2, आप हमको यह पता करना है, कि sin 60 degree का value, कि इतना होता है, root under 3 by 2 होता है, इसी भी हब लोग यहाँ जीख सकते हैं, sin 60 degree, अर्थान सही विकल्प, अर्थान सही विकल्प, कि sin 60 degree, इसी प्रकाल से एगली सवाल को बनाते हैं, 1 minus 10 square, 45 degree, 1 plus 10 square, 45 degree, 1 minus 10, 45 degree का value, 1 होता है, square and 3 square देंगे, 1 plus 10 square देंगे, यहाँ बनाते हैं, 1 square, 1 minus 1 का square, 1 ही होगा, 1 plus 1 का square, 1, यह 0 में बदें जाएगा, यहाँ 2 होगा, 2 को 0 से बाग देंगे, 0 आएगा, जिरो हो गया, जिरो इसमें देखना है, कहां पर है, जी नमबर में है, जब इसका value होगो 0 मिला, जी नमबर में, तो हम यहाँ लिखेंगे, कि अर्थान सही विकल, सही, विकल, अगला सवाल के और बड़ पे है, पीश्रा नमबर, तीश्रा सवाल के, time 2a, equal to 2sin a, तो हम, शॉपर इसको, sin 2a का फश्रूडाओ अगला the 2sin a, into cos a or direct to sign a, तो अब हमको लिखना है कि कॉस एक जब निकालेगे तो टू साइन एक ही नीचे टू साइन एक चलाएगा तो टू साइन एक टू साइन इसे भाग देंगे भाग पर लेक आएगा कॉस ए पराबर एक तो कितने कॉस का मां एक होता है तो कॉस जेरो डिगरी का बैल्यू एक होता है तो यह बराबर हम लिख सकते हैं जेरो डिगरी एक स्थान पर जेरो है तो एंगल का जो बैल्यू है मां जेरो डिगरी है अर्थान सही विकल अर्थान सही विकल जेरो डिगरी ए होगा अगला सवाल को बढ़ते हैं चौपा नमबर तो टें थर्टी डिगरी बटें 1-10 इसक्री थर्टी डिगरी एकल तो टें थर्टी डिगरी का बल्यू बाटें बटे 1-1-10 ऐन गुना हो जाएगा इसकी नीचे कुछ नहीं तो परला उपरला गुणा होगा निचला गुना होगा तो थर्टी हो गटेंगे इसकी नीची कुछ नहीं तुई, 1 by 1, minus है, minus देंगे, 1 by root under 3 का square जब होगा, 1 by 3 हो जाएगा, 2 by root under 3, बाटे, एक 3 का लगुता, 3, एक को 3 से भाग देंगे, भाग फल, 3 आएगा, अब 3 को 1 से गुना करेंगे, 3 होगा, minus, minus है, 3 को 3 से भाग देंगे, भाग फल, 1 by root under 3, गुना हो जाएगा, ये 3 नीचे है, तो उपर जाएगा, और 3 गटाई एक बचेगा, तो, इसको इससे भाग देंगे, भाफल, इसको इससे भाग देंगे, भाफल, root under 3, root under 3, root under 3, ये हो गया, answer, तो, सही विकलब के उसाब से root under 3, इसमें आएगा, cost 60 degree का मा, root under 3 नहीं है, 10, 60 degree का मा, root under 3 नहीं है, 10, 60 degree का मा, root under 3 है, तो इस प्रकार से, C नमबर का answer होगा, अर्थान, सकों, लिख सकते हैं, 10, 60 degree है, अर्थान, सही विकल, सी नम्मर टेन साथ डिग्री फाइनल इंसर यह हो लिया है अब यह सवाल बना कठिर तो नहीं है सवाल बहुत ही आसानी तरह से बन जाता है कठिर तभी आपको होगा जब आप फर्मुला को याद नहीं रखे होंगे यदि आपको फर्मुला याद होगी तकि आपको कठी लगए था यदि साइंटीस डिग्री का संख्यात मकमान एंपैसारेस डिग्री का संख्यात मकमान कॉसेक साथ डिग्री का संख्यात मकमान यदि आपको मालूम होगा तो आप सभी का संधात्मक मान को लेठाते जाएं और सॉल्व करें सॉल्व करने के बाद आपको स्पैंसर तो इसी प्रकार से उसमें भी है तो इधार कहीं कोई दिकत नहीं है आप आराम से माला सकते हैं साथ डिरी का मान वन बाइट रहता है प्लस टेंगे प्लस देंगे और तैका लिश्टी का मान वन उपता है उसके निचे कुछ ने तो यह दोनों को पैसे जोड़ लेना है उसके बाद फिर इन दोनों की जोड़ने से घृटा से घरटाएंगे तो इसको इससे भाग देंगे तो वहागत रूटन दल्ब ट्री हैंक त्गो फिर रूटन दल्ब ट्री सब्सक्राइब यह बट्टे की नीचे वाला नीचे आजाएगा यानि अंस हर बन गया और हर अंस बन गया यह यह इस से बाग लगके कट जाएगा तो यह होगा च्री रूट अंडर 3 माइनस 4 इंटू 1 तो जाएगा च्री रूट अंडर 3 माइनस 4 भट्टे 4 पलास 3 रूट अंडर 3 अब नीची वाला यदि रूट अंडर में रहे तो उसको हम रोट से बाहर करने के लिए पलस का उल्टाची ने ल अंसमें भी इतना निचे वाला होजाएगा एक प्लस भी ये फुल पलस बी इंटू ए माइनस वर माइनस और ये इससे गुना आओँए चार्टिया बादैशारू जाएंगा ये इससे गुना होके माइनस होके विद आनवी प्लस प्लस होके नहों रות तीन गुना हो के तीन में बदल जाएगा मैंनस चार्स से गुना होके शोल जाइगा चार को बना तो विद जोटें रुटेंदर त्री बन जाएगा मैञ उसल्ट हैगा मै इनस आइस मैनस 16 मैनस 27 मैनस 47 और प्लस तो बच्चे का मैनस 11 अब यह मैनस उपर चला जाएगा वहावग लग करके तो यह मैनस इस पर गुना होगा स्वाल बनाना बहुत इसी हो सकता है सवाब बनाने में प्रावलम नहीं सबसे मैं चीज है आपको इसका संख्यात्मत मान याद रहना चाहिए यदि इसका संख्यात्मत मान आपको याद नहीं रहेगा तो सवाल बनाने में दिखतें आ सकती है से हमने इस इस किर्प्यां आप लोगों से बार-बार मैं अनुरुद करता हूं कि इस प्रतीक ऐन्हम और लें को याद कर लें जैसे कि मैंने trigonometrical value table बताया था sign cos 10 cos sec 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree 90 degree प्रतियक के संख्यात्म कमान प्रतियक 0 degree के लिए संख्यात्म कमान 30 degree के लिए 45 डिए 60 डिए 90 डिए प्रतियक का जो संख्यात्म कमान जो होता है सभी का संख्यात्म कमान आपको याद रहेंगा तो आप संख्यात्म कमान बैठाते जाएं बैठाते जाएं बैठाते जाएं संख्यात्म कमान बैठाते जाएं संख्यात्म कमान बैठाते जाएं जब फ्र माइनस कर लेनी , इस का जो बन जयारा इतना से उपर भी गुना होगा, इतना से नीचे भी गुना होगा अब जहां आप करना हवाँ करके, शोलुशन आप करिए हावाँ से हो जाया है इसमें भी कोई लिखर नहीं है, आपको क्या करना है, संख्यात्मक मान, बेठाते जाना है, संख्यात्मक मान, 10, 30 गरी का संख्यात्मक मान, 1 by root under 3 होता है, तो आप बेठा देंगे, आप सवाल, आपका स्वाल हो जाएगा, यह से गुना होता, तो 2 by root under 3 और इसका वर्ग हो जा आने से, 1 by 3 हो जाएगा, दोनों जुग जाएगा, भी ने जोड़ से, तो यह हो जाएगा 3 plus 1 by 3, और बन जाएगा 3 by 4, अब यह अंस है, यह हाँ है, अंस हर में भाग लगता, भाग भूना में होगा, तो 3 उपर आ जाएगा, और 3 plus 1, 4 टीची आ जाएगा, इसको इसको इस 10s का 45 degree, 10s 45 degree का 1 value होता, 10 45 degree का 1 value होता, अब 1 minus 1 कैस्पर, तो मतलब हो गया, 1 कैस्पर 1, 1 कैस्पर 1, 1 minus 1, 0, 1 plus 1, 2, 2 को 0 से भाग जाएगे, 0 होगा, तो और फास सही बिकल D, D नम्मर में 0 है, इसका सही बिकल, दो नम्मर के लिए सही बिकल, D नम्मर में 0 होगा, तो यह जे इतर हो गया, sine to A, 2 sin A, sine to A का सुत्र होता है, sine to A का फोर्मULा होता है, 2 sin A, 2 sin A into cos A, 2 sin A into cos A, 2 sin A into cos A, इस फोर्मULा को आप याद रखें, इस फर्मुला को आप यहाद रखें इस साइन डाफ यह बराबर कास निकाल के तो तुसाइन ही निगरा जाएगा कितने कॉस का मान एक होता है काउस के साम बराबर है तो कितने कॉस का मान एक होता है कि ये वनावभर जिरो डिग्री विओगा तो साइब दोनों साइब स्था ये वडावर जिरो डिग्री स्कार्थ हो Uh सही विकार यानि दिडरो डिग्री to 10-30 दिग्री बट्टे 1-10-30 डिग्री 1-81-30 आप अब आख अब इठा करके आपको दिकत नहीं होगा अगर यह विडियो आपको प्रसंद आया तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और आपने दोस्तों को भी अधिक से अधिक आप से आप सेयर कर सकते हैं अगले वीडियो मैं अप्लोड करने वाला हूँ जो वो सबसे जादा इंट्रेस्टेड होगा मैं अगले वीडियो आप लोगों को exercise 8.3 से बताने वाला हूँ अगले वीडियो मैं अप्लोड करूंगा बहुत जादा इंट्रेस्टेड के साथ बताने वाला हूँ कि किया आप लोग इस वीडियो को दियान से देख करके जरूर समझ लें और इसका घर में जो है देख से अदिक बैट करके सवाल को बनाएं मैं वेहनत खिरें सवाल से बनेगी मैं इस बात का उमीद करता हूँ थैंक्यू सो मुश ऑप खिरें